अमेरिका में रह रहे हरियाणा के एक परिवार की मौत से जुड़े मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। इस परिवार के मुखिया राकेश कमल ने पहले अपनी पत्नी टीना और बेटी एरियाना को गोली मारकर हत्या की और फिर खुद को भी गोली मार ली। मरने वाली टीना करनाल के नामी वकील तेजेंद्र पाल सिंह बेदी की बेटी थी। मिली जानकारी के अनुसार राकेश कमल की अमेरिका में कंपनी थी जो डूब चुकी थी। राकेश ने इस कंपनी पर बैंक से लोन भी ले रखा था। अपनी रकम की रिकवरी के लिए बैंक राकेश की पूरी प्रॉपर्टी अटैच कर चुका था और उसे नीलाम करने की तैयारी में था। इसी बीच राकेश ने खुद को दिवालिया घोषित करने के लिए यूएसए गवर्नमेंट के पास एप्लीकेशन लगाई। अगर सरकार इस अपील को सुन लेती तो राकेश की प्रॉपर्टी नीलाम होने से बच सकती थी, लेकिन सरकार ने एप्लीकेशन को स्वीकार नहीं किया। अपनी फैमिली के सड़क पर आ जाने के ख्याल से राकेश कमल कई दिनों से तनाव में चल रहे थे। 28 दिसंबर 2023 को उन्होंने पहले अपनी पत्नी टीना और फिर बेटी एरियाना को घर में ही गोली मार दी। पत्नी और बेटी की हत्या करने के बाद राकेश ने खुद को भी गोली मारकर सुसाइड कर लिया। यूएसए पुलिस के अधिकारी जब राकेश कमल के घर पहुंचे तो वहां उनकी बॉडी के पास बंदूक पड़ी मिली। पुलिस ने तीनों डेड बॉडी का पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर इसे ट्रिपल मर्डर का केस मान रहे थे, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद साफ हो गया कि यह सुसाइड केस है। पुलिस की शुरुआती इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक जिस बंदूक से गोली चली वो राकेश के नाम पर रजिस्टर नहीं थी। पुलिस ने उसे फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दी है, जिसकी रिपोर्ट आनी बाकी है। बंदूक के ऑनर के बारे में जानकारी जुटाने के लिए दूसरी एजेंसियों की मदद ली जा रही है। राकेश कमल की पूरी फैमिली 1960 के दशक में ही अमेरिका में सेटल हो चुकी थी। उससे पहले उनका परिवार दिल्ली में रहता था। राकेश का जन्म अमेरिका में ही हुआ और उनका वहां पे बिजनेस था। करनाल के मॉडल टाउन में रहने वाले एडवोकेट तेजेंद्र पाल सिंह बेदी ने अपनी बेटी टीना की शादी तकरीबन 25 साल पहले राकेश कमल के साथ की थी। दोनों की शादी का प्रोग्राम करनाल में ही हुआ था। शादी के बाद टीना अपने पति के साथ अमेरिका चली गई। दोनों की एक बेटी थी जिसका नाम एरियाना था। टीना अपने पति राकेश कमल और बेटी एरियाना के साथ एक साल पहले ही माता पिता से मिलने करनाल आई थी। दामाद, बेटी और नातिन की मौत की खबर मिलने के बाद करनाल से तेजेंद्र पाल सिंह बेदी अपनी पत्नी रजी और बेटे सोनू के साथ 1 जनवरी 2024 को अमेरिका चले गए। वहां 3 जनवरी को तीनों का हिंदू रीति रिवाज के साथ संस्कार किया गया। N1Live की खास रिपोर्ट।